हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ आलू और sabudane ki tikki की रेसिपी Share करूंगी जो कि बहुत अच्छी बनती है। टिक्की बनाने के लिए मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया जो मैंने तीन से चार घंटे भिगो के रखा था और आलू मैंने पहले से ही उबाल के रखे हुए हैं और ठंडा करने के बाद ही आप इन्हें यूज़ करें। मूँगफली इसमें ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप थोड़ी सी मूँगफली भी ले लें, उसे थोड़ा सा रोस्ट करें। दो मिनट तक रोस्ट करने के बाद इसे मैंने छोटा छोटा बारीक कूट लिया। अब आलू को भी अच्छे से मैश कर लेंगे हाथ से ही। आलू sabudane ki tikki बनाने के लिए मैंने कम मसाले यूज़ किए, इससे भी काफ़ी ये अच्छी बनती। आलू को भी मैंने अभी अच्छे से मैश कर लिया। अभी इसमें मैंने ये भिगोया हुआ साबूदाना भी इसमें डाल दिया। साबूदाना डालने के बाद इसमें मैंने ये काली मिर्च भी इसमें डाल दी। इसमें मैंने आधा चम्मच, छोटा चम्मच काली मिर्च का डाला और ये मैंने अदरक का पेस्ट डाला इसमें। एक चम्मच इसमें नमक का डाला, छोटा चम्मच। अब इसमें मैंने भुनी हुई ये मूँगफली भी इसमें डाल दी और हरा धनिया भी इसमें डाल दिया। सभी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया इसे हमने हाथ से ही। पैन अभी मैंने रख दिया। अभी हम टिक्की को फ्राई करेंगे। इसमें मैंने दो चम्मच सरसों के तेल के डाले। अभी हम टिक्की बनाएंगे, इसलिए मैंने हाथ में थोड़ा तेल लगा लिया कि ये टिक्की हाथ से चिपके ना। और इसे मीडियम साइज़ की बॉल बनानी हमने। फिर बस इसे थोड़ा सा बीच में से हमें प्रेस करना है, दबाना है और बस ये छोटा साइज़ की बनानी है टिक्की हमने। तो ऐसे ही आपने सारी टिक्कियाँ बना लेनी और इसमें पैन में रखते चले जाना। जब आप टिक्की को तेल में रखेंगे तो तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको इसका फ्लेम जो है लो टू मीडियम पे इसे टिक्की को फ्राई करें, तभी अच्छे से होगी, नहीं तो ये जल जाएगी। तो इसे आप लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करें। ये देखिए टिक्की अभी मेरी बन के रेडी हो गई। इसी तरह मैंने सारी टिक्कियाँ भी बना ली। बारिश के मौसम में आप ये टेस्टी टिक्की बनाएं और एंजॉय करें। और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो Like करें, Share करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thank you.